हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक कंप्लीट स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक हैं और काफ़ी अच्छी लेंथ में नज़र आ रही हैं। यहाँ पर आप इनकी शनि फिंगर को अगर देखें तो आपको नज़र आएगा कि शनि फिंगर बहुत अच्छी लेंथ में नज़र आ रही है। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना दर्शाता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का रहने वाला है। ऐसे व्यक्ति हार्ड वर्किंग होने के साथ साथ काफ़ी डिसिप्लिन्ड भी होते हैं और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो सूर्य फिंगर है यह वाली, इनकी इंडेक्स फिंगर से भी ज़्यादा लंबी है। इस फिंगर से भी आपको ज़्यादा लंबी नज़र आएगी। सूर्य फिंगर का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की क्रिएटिव और आर्टिस्टिक क्वालिटीज काफ़ी अच्छी रहने वाली हैं। ऐसे नेटिव जिनकी सूर्य फिंगर ज़्यादा लंबाई में होती है बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में कामयाब रहते हैं और साथ ही साथ थोड़े से रिस्क टेकर टाइप के स्वभाव के होते हैं और जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते। कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क लेने की रुचि इनके भीतर देखी जा सकती है। अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर सकते हैं जहां पर लॉस के चांसेस भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं। ऐसी चीज़ों में भी अपने धन को लगाने की रुचि इनके भीतर रह सकती है। इंडेक्स फिंगर की बात करें, यानी यह जो बृहस्पति की फिंगर है, यहाँ पर भले ही हमें सूर्य फिंगर के मुकाबले थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही है, लेकिन इंडिपेंडेंटली देखा जाए तो बिल्कुल स्ट्रेट है, काफ़ी थिक फिंगर नजर आ रही है, जिसकी वजह से नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना तो अच्छा रहता ही है, साथ ही साथ स्ट्रॉन्ग लीडरशिप क्वालिटीज भी ऐसे व्यक्ति के भीतर देखी जा सकती हैं। ऐसे व्यक्ति जिनकी इंडेक्स फिंगर बिल्कुल सीधी हो और अच्छी लंबाई में हो, थिक हो, काफ़ी नॉलेजेबल होते हैं, दूसरों को रास्ता दिखाने वाले होते हैं और काफ़ी आध्यात्मिक टाइप के होते हैं।
अगर हम इनकी सबसे छोटी यानी मरकरी फिंगर की बात करें तो आपको यह फिंगर थोड़ी सी लो सेट नजर आएगी। आपको दिखाना चाहूंगा यहां पर ड्रॉ कर कर, यह फिंगर बाकी फिंगर्स के मुकाबले थोड़ा सा नीचे से शुरू होती हुई कुछ इस तरह से। अगर हम इनकी बाकी सूर्य फिंगर को, शनि फिंगर को और गुरु फिंगर को देखें तो काफी ऊपर से शुरू हो रही है, जबकि यह फिंगर आपको थोड़ा नीचे से शुरू होती नजर आएगी, जिसे हम लो सेट मरकरी फिंगर कहते हैं। और इस फिंगर का लो सेट होना नेटिव को शाई नेचर का बनाता है, लेकिन कम्युनिकेशन स्किल्स में कोई भी दिक्कत नजर नहीं आ रही। आप देख सकते हैं यह फिंगर लंबाई में काफी अच्छी है और सूर्य फिंगर के इस टॉप फैलेंज तक पहुंचती हुई नजर आ रही है, जिस वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स, कैलकुलेशंस और बिजनेस एक्यूमेन बहुत अच्छे देखे जा सकते हैं। इनकी फिंगर्स के बीच में हल्के गैप्स नजर आ रहे हैं। आप देख सकते हैं यहां पर कुछ इस तरह का गैप इस एरिया में आपको बिल्कुल क्लियरली नजर आएगा और इसी तरह का गैप आपको इन दोनों फिंगर्स के बीच में और यहां पर भी हल्का सा गैप नजर आएगा। फिंगर्स के बीच में इस तरह के गैप्स होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव का रहने वाला है। थोड़ी सी जिद्दी पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं और जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव फिंगर्स के बीच में बनने वाले गैप इंडिकेट करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनका गुरु पर्वत, यह जो एरिया है इंडेक्स फिंगर के नीचे का काफी उभरा हुआ है। यहां पर एक आड़ी रेखा भी आपको नजर आएगी। इस तरह की रेखा को गुरु वलय कहा जाता है। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में यहां पर एक काफी गहरी रेखा हो जो यहां से शुरू हो और इस तरह से यहां तक पहुंच जाए, इस तरह की रेखा को एक कंप्लीट गुरु वलय कहा जाता है। जिनके हाथ पर ऐसा गुरु वलय बनता है, ऐसे व्यक्ति काफी आध्यात्मिक होते हैं, धर्म कर्म के काम करने वाले, लेकिन थोड़े विरागी नेचर के होते हैं। यहाँ पर हल्की सी रेखा होना भी नेटिव को काफी आध्यात्मिक बनाता है। उसी के साथ साथ आपको यह माउंट काफी उठा हुआ नजर आएगा। उभरा हुआ बृहस्पति माउंट नेटिव को आदर्शवादी नेचर का बनाएगा और परिवार का सुख ऐसे व्यक्ति को मिल पाता है। नॉलेजेबल पर्सनैलिटी रहती है, अध्यात्म के क्षेत्र में बहुत अच्छा परफॉर्म ऐसे व्यक्ति कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आपको इनके अंगूठे के ऊपर यहां पर एक बुद्धाजाई का चिन्ह बनता हो, यह जो एक यव जैसा चिन्ह आपको यहाँ पे नजर आ रहा है, इसको हम बुद्धाजाई का चिन्ह कहते हैं। जिनके अंगूठे के ऊपर ऐसा बुद्धाजाई का चिन्ह बन रहा हो, ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस बहुत अच्छी होती है, यानी छठी इंद्री ऐसे व्यक्ति की सक्रिय रहती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति लगा पाते हैं। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, किसी रिलेटिव के या अपने मित्र के साथ होने वाला हो, उसका पहले से ही इन्हें आभास हो जाता है। कुछ इस तरह का फल यह माउंट उभरा हुआ भी देता है, क्योंकि नॉलेज ऐसे व्यक्ति की काफी अच्छी होती है और काफी दूरदर्शी होते हैं ऐसे नेटिव। अगर हम शनि की बात करें, शनि का एरिया आपको यहाँ पर दबता हुआ नजर आएगा और शनि माउंट का दबना लाइफ में स्ट्रगल को बढ़ा देता है। भले ही यहाँ पर दो भाग्य रेखाएं नजर आ रही है जो व्यक्ति को काफी लकी बनाती है, लेकिन उसके बावजूद यह माउंट दब रहा हो तो नेटिव को जीवन में शुरुआती दौर में काफी संघर्ष करना पड़ता है। लगभग 36 के आसपास की एज तक स्ट्रगल जीवन में रह सकती है। लेकिन इनकी भाग्य रेखा को देखा जाए तो भाग्य रेखा यहाँ पर काफी अच्छी नजर आ रही है। आप देख सकते हैं डबल होती हुई फेट लाइन जो इंडिकेट करती है कि नेटिव एक से अधिक सोर्स ऑफ इनकम अपने जीवन में बना पाएगा। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। यह जो एक रेखा है जो यहां से आगे तक एक्सटेंड होती हुई और यह एक रेखा इसके साथ साथ चलती हुई, इस तरह की रेखा जो जीवन रेखा से ही निकलकर चलती है, फैमिली की तरफ से मिलने वाली सपोर्ट को इंडिकेट करती है और यह जो रेखा है यह बाहरी लोगों की सपोर्ट को इंडिकेट करती है। इस तरह की दो भाग्य रेखाएं होना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में दो काम एक साथ करने में सक्षम रहते हैं। जैसे ऐसे व्यक्ति अगर किसी जॉब में चले जाएं तो साथ साथ कोई बिजनेस भी कर सकते हैं और दो दो सोर्स ऑफ इनकम ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में बना पाते हैं। लेकिन शनि माउंट का दबना यहाँ पर जीवन में शुरुआती दौर में इन्हें काफी मेहनत करवाएगा, क्योंकि जिनका शनि पर्वत यह एरिया दब रहा होता है ऐसे व्यक्ति को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर काम करना पड़ता है। काफी अधिक मेहनत इनके जीवन में रहती है, लेकिन उसके बावजूद बहुत अच्छा धन कमा पाने में और बहुत अच्छी तरक्की पाने में भी ऐसे नेटिव कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें, आप देखेंगे यह एरिया आपको दबा हुआ नजर आएगा सेंटर से बिल्कुल। इस माउंट का दबना इंडिकेट करता है कि नेटिव को यश कम मिल पाएगा। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता, कोई इनाम नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। तो यश की कमी रहने की संभावनाएं हैं, लेकिन एक अच्छा सोशल सर्कल यह बना पाएंगे क्योंकि इनकी सूर्य फिंगर अच्छी लंबाई में यहाँ पर नजर आ रही है। मरकरी की बात की जाए तो मरकरी का जो माउंट है भले ही लो सेट है, लेकिन छोटी-छोटी खड़ी रेखाएं इनके मरकरी माउंट के ऊपर मौजूद हैं। यहाँ पर आपको बारीक छोटी-छोटी कुछ इस तरह की रेखाएं नजर आएंगी और एक लंबी मरकरी लाइन भी आप यहाँ पर देख पाएंगे। इस तरह की मरकरी लाइंस इनके हाथ में आपको नजर आएंगी। यह जो रेखाएं हैं इन्हें हम हीलिंग लाइंस कहते हैं। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव एक अच्छा हीलर हो सकता है, दूसरों की प्रॉब्लम्स को समझने वाला होता है। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती है। ऐसी रेखाएं होने से काफी अच्छा बिजनेस एक्यूमेन व्यक्ति के भीतर रहता है। लेकिन अगर ब्रोकन लाइंस भी साथ साथ चल रही हो तो नेटिव को डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित दिक्कतों का सामना भी अपने जीवन में करना पड़ सकता है।
अगर हम बात करें इनकी हार्ट लाइन की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी हार्ट लाइन बिल्कुल स्ट्रेट और काफी अच्छी लेंथ में है। शनि पर्वत तक पहुँचती हुई यह हार्ट लाइन एक बहुत ही प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी को इंडिकेट करती है। कोई भी मेजर फ्ला हमें इनकी हार्ट लाइन में नजर नहीं आ रहा। यहाँ पर आकर थोड़ी सी शैलो होती हुई रेखा, अदरवाइज स्ट्रक्चर काफी अच्छा है इनकी हार्ट लाइन का, लेकिन यहाँ पर आकर थोड़ा सा चौड़ाई में होना लेटर एज में चलकर थोड़ी ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कतें इनको दे सकता है। लेकिन कोई भी मेजर इशू इनकी हार्ट लाइन के जरिए हमें नजर नहीं आ रहा। और अगर हम इनकी माइंड लाइन की बात करें, आप देखेंगे माइंड लाइन बिल्कुल स्ट्रेट चलती हुई, लेकिन आगे चलकर थोड़ा सा झुकाव अंदर की तरफ, और यहाँ पर आकर थोड़ी सी वीक रेखा भी आपको नजर आएगी। यहाँ पर अगर देखोगे बहुत ही बारीक, बहुत ही हल्की रेखा जो लास्ट में चलकर थोड़ी वीक मेमोरी को इंडिकेट कर रही है। लेकिन यंग एज में मेमोरी अच्छी रहने वाली है, ओल्ड एज में चलकर थोड़ी वीक मेमोरी का सामना इनको करना पड़ सकता है। ओवरऑल देखा जाए तो काफी अच्छी मस्तिष्क रेखा इनके हाथ में नजर आ रही है। मनी ट्रायंगल की बात की जाए तो तीन रेखाओं से मनी ट्रायंगल बनता है, जिसमें यह एक रेखा शामिल है जिसको हम फेट लाइन कहेंगे। दूसरी रेखा आगे चलकर थोड़ी सी वीक होती है, लेकिन यहां पर मौजूद है यह रेखा, लेकिन थोड़ी सी वीक है। और तीसरी यह वाली लाइन जिसको हम मरकरी लाइन भी कहते हैं। तीनों रेखाएं यहाँ पर लास्ट में चलकर थोड़ी सी हल्की हो रही हैं, जिस वजह से खर्चों की अधिकता रह सकती है, लेकिन फिर भी काफी अच्छा धन संचय करने में यह अपने जीवन में कामयाब हो पाएंगे। बात करते हैं इनकी जीवन रेखा की, तो आप यहाँ पर देखेंगे जीवन रेखा काफी अच्छी लंबाई में है। जीवन रेखा का अच्छी लेंथ में होना नेटिव को एक लंबी एज देता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ से शुरू होने वाली यह रेखा कुछ इस तरह से फेट लाइन के साथ मिलकर यहाँ तक पहुंचती हुई। इस तरह की जीवन रेखा का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एज लगभग 75 से 80 के बीच में रहेगी। इस रेखा का बाहर की तरफ निकलना, यानी यह जो एरिया है जो मैंने अभी सर्कल किया इसको चंद्र पर्वत कहते हैं। यहां तक इस रेखा का पहुंचना इंडिकेट करता है कि नेटिव को आगे चलकर घर से दूर रहना पड़ सकता है, घर से दूर किसी दूसरे स्थान पर जाकर बसने की संभावनाएं रहती हैं। कई बार विदेश जाकर बसने की संभावनाएं भी इस तरह का चिन्ह, इस तरह की रेखा इंडिकेट करती है। यहां पर आप देखेंगे इनके केतु एरिया के ऊपर हल्की रेखाओं से एक फिश जैसी आकृति बनती है, लेकिन यह अभी पूरी तरह से कंप्लीट चिन्ह नहीं है। यहां से बनने वाला यह चिन्ह अगर यहां पर भी यह रेखा कंप्लीट हो जाती है तो इस तरह से एक फिश का सिंबल कहलाएगा। अगर यह रेखा कंप्लीट हो जाए तो अचानक धन लाभ दिलवाने में हेल्प करता है, विदेश यात्राएं और साथ साथ इनहेरिटेड वेल्थ भी इस तरह का कंप्लीट चिन्ह बनने से नेटिव को मिल सकता है। लेकिन अभी हमें यह थोड़ा सा अधूरा यहां से यह नजर आ रहा है, लेकिन आगे चलकर यह चिन्ह भी कंप्लीट हो सकता है। अगर हम इनके शुक्र पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे वीनस का एरिया काफी उभरा हुआ है। वीनस माउंट अगर उठा हुआ हो तो यह नेटिव को अच्छी सुख सुविधाएं जीवन में दिलवाता है, लेकिन यहां पर आपको काफी सारी बारीक ऐसी रेखाएं नजर आएंगी जिन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं।
इस तरह की वरी लाइंस का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को कुछ ना कुछ दिक्कतें अपनी मैरिड लाइफ को लेकर और रिलेशनशिप्स को लेकर सहन करनी पड़ेंगी। यहाँ पर ऐसी रेखाओं का होना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। अगर हम चंद्र पर्वत की बात करें तो चंद्र का एरिया यहाँ पर आपको इस यहाँ से दबता हुआ नजर आएगा, इस वजह से थोड़ा तनाव और एंग्जाइटी नेटिव को परेशानी दे सकती है। ओवरऑल यहाँ पर इस तरह की ऊपर की तरफ चलने वाली रेखाएं होना लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल को दर्शाता है और यहाँ से इस तरह की रेखाएं शनि पर्वत की तरफ उठे तो ऐसे व्यक्ति विदेश से भी धन कमा पाते हैं। लेकिन यहाँ पर इस तरह की आड़ी रेखा का होना या कुछ छोटी-छोटी रेखाएं होना एंग्जाइटी को बढ़ाता है, नेटिव को थोड़ी बेचैनी जैसी दिक्कत, एंग्जाइटी जैसी दिक्कत का सामना भी अपने जीवन में करना पड़ सकता है। दोस्तों, ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।